बहराईच के विकास खंड फकरपूर की ग्राम पंचयज अजीचपूर में कब्रिस्तान व खलिहान की जमीन पर बने एक मदर्से व अच्छा पक्के मकान प्रशाशन ने भारे पुलिस बल के साथ पहुचकर बुल्डोजर से धाहा दिये मदर्सा व मकान कब्रिस्तान व खलिहान की जमीन पर गाउं के ही दबंगों ने अवैत तरीके से कब्जा कर बनवाए थे प्रसासन की करवाई से गाउं में अफ्रा तफ्री का मोहल बना हुआ है विकासकन फकरपूर की ग्राम पंचयत अजीशपूर में कब्रिस्तान व खलिहान की जमीन है जमीन पर गाउं के रहमत अब्दुल्रहमान रईस मुस्लिम आदी ने दबंगई के बल पर जब्रन अतिक्रमण कर एक मदर्शा व च्छा पक्के मकान बनवा लिये थे अवैद कब्जे का मामला तहसिलदार न्याइक कैसर गंज के नियाले में पहुचा था तहसिलदार न्याइक ने कब्रिस्तान व खलिहान की जमीन पर अवैद तरीके से कब्जा कर मदर्शा व पक्के मकानों के मामले को गंभीरता से ले लिया उन्होंने एक वर्ष पुर्व धारा पंदरसी के तहत कारवाई करते हुए अवैद कबजेदारों को नोटिस जारी कर ततकाल अवैद कबजा हटवाने का आदेश दिया था लेकिन अवैद कबजेदारों ने कबजा नहीं हटाया इसके बाद तहसिलदार नयाइक ने अवैद कबजा हटाने को लेकर कबजेदारों को नोटिस भी भेजी थी लेकिन हालाद जस्के तसरह है मामले की जनकारी होने पर डीम डॉक्टर दिनेश चन ने गंभीरता से लेते हुए SDM कैसरगंज को सक्ती के साथ अवैज कबजा हटवाने के निर्देश दिये थे DM के निर्देश के बाद तसील कैसरगंज सीव प्रसाथ की अगवाई में नायब तसीलदार विजे कुमार सुकला वपर्मान अंतिवारी की टीम भारिश पुलिस बल के साथ बुल्डोजर समयत मौके पर पहुच गई इस दोरान टीम ने मौके पर बने मदर्शे और छे पक्के मकानों पर बुल्डोजर चला कर गिरा दिया प्रसाथन की अचानक हुई कारवाई से पूरे गाम में अपरा तफ्री का मोहल बना रहा ग्रामसभा अजीशपूर में कब्रिस्तान वा खलिहान की जमीन पर एक सल पुर्व अवैद तरीके से कब्जा कर मदर्शा वा पक्के मकान का निर्मान होने की जनकारी मिली थी मामले की अवैद कब्जेदारों को कई बार नोटिस भी पेजी गई थी लेकिन कब्जा नहीं हटाया गया था मंगलवार को जमीन पर बने मदर्शेवा पक्के मकानों पर बुल्डोजर चला कर मकान और मदर्शा गिरा दिया गया झालवार को झाल